हेलो दोस्तों, देख रहे हैं चैनल Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ लर्निंग के 2022 और 23 सेशन का जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज का एडमिशन जो है आखिर कैसे होगा, यानी कि एंट्रेंस बेस पे होगा या फिर जो है मेरिट बेस पे होगा या फिर जैसे हो रहा था वैसे ही होने वाला है, आज हम ये बताएँगे। और साथ में जो है इसके रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है आखिर कब तक रिलीज कर दिए जाएँगे, आज हम ये भी बताने वाले हैं। और इसको लेके जो है एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया क्या होने वाला है तो पूरे डिटेल में आज हम इसी के ऊपर में चर्चा करेंगे। बाकी अगर आप चैनल पे नए हो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा ताकि DUSOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पे आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, जो भी छात्र है 2022 और 23 सेशन में जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में जो है स्कूल ऑफ लर्निंग यानी कि एसओएल में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उसको साफ साफ मैं बता दूँ कि इस बार जो है जो डीयू के रेगुलर कॉलेज हैं उसमें जो है इस बार जो है CUCET यानी कि central university common entrance test के माध्यम से जो है एडमिशन होगा। लेकिन एसओएल में जो है ऐसा कोई भी रूल नहीं है, जैसे एसओएल में एडमिशन होता रहा है वैसे ही जो है ट्वेल्थ बेस पे इस बार भी जो है एडमिशन होगा। हालाँकि अगर आप रेगुलर कॉलेज में एडमिशन लोगे तो आपको जो है एंट्रेंस बेस के माध्यम से जो है आपका एडमिशन होगा अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में। लेकिन एसओएल में जो है आपका पहले तो जो है ट्वेल्थ पास होना चाहिए, और अगर ट्वेल्थ पास है तो आप जो है अप्लाई कर सकते हो। टोटल एसओएल में जो है पाँच कोर्सेज करवाए जाते हैं, जिसमें जो है बीए प्रोग्राम है, बीकॉम प्रोग्राम है, इंग्लिश ऑनर्स है, पोल साइंस ऑनर्स है और साथ में जो है बीकॉम ऑनर्स हैं। इसी टोटल पाँच कोर्सेज में जो है आप अप्लाई कर सकते हो। और इसको लेके जो है कुछ एलिजिबिलिटी है, हालाँकि जो है ट्वेल्थ पास होने के बाद जो है आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन अगर आप बीए प्रोग्राम या फिर जो है बीकॉम प्रोग्राम में जो है अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो आपका जो है फोर्टी परसेंट होना चाहिए, यानी कि जो है अगर आप ट्वेल्थ में पास भी हैं तो आप जो है इन दोनों कोर्सेज में जो है अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर आपको बीकॉम ऑनर्स में एडमिशन लेना हो तो मिनिमम जो है आपको फिफ्टी फाइव परसेंट जो है ट्वेल्थ में होना चाहिए, तभी जो है आप बीकॉम ऑनर्स के लिए जो है अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको जो है बीए पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स में लेना है तो आपको जो है फिफ्टी परसेंट ट्वेल्थ में होना चाहिए, तब जो है आप अप्लाई कर सकते हो एसओएल में अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए। अगर आपको इंग्लिश ऑनर्स में एडमिशन लेना हो तो एसओएल में जो है सेवेंटी परसेंट मिनिमम जो है होना चाहिए ट्वेल्थ में, और साथ में जो है लैंग्वेज यानी कि इंग्लिश के जो है लैंग्वेज में जो है आपको जो है seventy two seventy five percent marks होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे जो है अप्लाई कर सकते हो। तो ये जो है कुछ एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया है जो कि आपको जो है पार ही करना होगा। बाकी एंट्रेंस एग्जाम जो है एसओएल में नहीं होने वाला है। एंट्रेंस एग्जाम जो है उन छात्रों के लिए है रेगुलर कॉलेज में जिनका जो है इस चीज़ को लेकर लफड़ा हो रहा था, यानी कि झगड़ा हो रहा था आपस में, और टीचरों में भी बहस हो रहा था कि आखिर जो है जिनका ज़्यादा नंबर होता है जिस बोर्ड का उनको जो है एडमिशन मिल जाता है, लेकिन ज़्यादातर छात्रों को एडमिशन नहीं मिल पाता है। हालाँकि उन्हें ये नहीं पता है कि डीयू के रेगुलर कॉलेज में है टोटल साठ ही हज़ार सीट है और साठ ही हज़ार को एडमिशन मिलता है। हर एक साल लगभग जो है तीन लाख छात्र जो है अप्लाई करते हैं, जिसमें जो है छप्पन हज़ार या फिर जो है साठ हज़ार को एडमिशन मिलता है और बाकी को जो है छांट दिया जाता है। तो यहाँ पे मेन मसला था सीट का। अगर एंट्रेंस एग्जाम भी लिया जाता है तब भी जो है उन्हें भी जो है एडमिशन साठ हज़ार को ही मिलने वाला है, उससे ज़्यादा को नहीं मिलने वाला है। हालाँकि आप जो है एस में जो है कोई भी ऐसा लिमिट नहीं है, जितने भी छात्र यहाँ पे जो है एडमिशन लेना चाहते हैं, जो डेट जारी किया जाता है एस की तरफ़ से, उस डेट में जो है सभी छात्र जो है अप्लाई कर सकते हो, जिस भी कोर्सेज में उन्हें एडमिशन लेना चाहते हो। अगर आप एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया पूरी करते हो तो इसका ज़रूर ध्यान रखिएगा। बाकी जो भी छात्र 2022 और 23 सेशन में जो है एडमिशन लेना चाहते हैं और अब इंतजार कर रहे हैं कि आखिर उनका जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है कब तक रिलीज़ किया जाता है या फिर किया जाएगा, तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज का जो है एसओएल का, वो जो है जून तक जो है रिलीज़ कर दिए जाएँगे। और जो कि एसओएल के ऑफिशियल वेबसाइट जो कि S O L dot D U dot A C dot in है, जो कि इसी वक्त जो है हम इसी वेबसाइट पे मौजूद है, तो यहीं पे जो है आप अपना जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है करवा सकते हो। ये जो है एसओएल का प्रोस्पेक्टस है पिछले साल का, यानी कि 2021 और 22 सेशन का, तो ये जो है आप देख भी सकते हो खुद भी डाउनलोड करके। तो यही है, बाकी ऑनलाइन ही पूरी तरीके से जो है एसओएल में एडमिशन होता है और टोटल पाँच कोर्सेज है जिसमें आप जो है अप्लाई कर सकते हो। टोटल फीस भी जो है आपको लगभग जो है चार हज़ार से लेकर पैंतालीस सौ के आसपास में जो है अलग अलग कोर्सेज का जो है फीस है, जिसमें आपको जो है ये फिलअप करना होगा। यानी कि जब आप रजिस्ट्रेशन करवाओगे, यानी कि डायरेक्ट जो है एसओएल में रजिस्ट्रेशन करवाते हैं और डायरेक्ट एडमिशन हो जाता है आपका और फीस जमा करना होता है, ये सब जो है हो जाता है। तो उम्मीद है कि आपको जो है पूरी डिटेल में पता चल गया। बाकी और भी कोई कंफ्यूजन है या फिर कोई सवाल है एसओएल से रिलेटेड या फिर कोई जानकारी चाहते हैं तो आप हमें Instagram पे फॉलो करके भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में हमने डाल दिया है। तो वहाँ पे जाके जो है ज़रूर आप जो है हमें फॉलो कर ले और कोई भी सवाल हो तो वहाँ पे जो है आप पूछ सकते हो। बाकी यही है कि इसी प्रकार से आपका जो है एडमिशन होगा, तो जून तक जो है आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है रिलीज़ कर दिया जाएगा, फिर आप यहाँ पे जो है अपना रजिस्ट्रेशन जो है कर सकते हो। बाकी जब भी रजिस्ट्रेशन फॉर्म रिलीज़ किया जाएगा या फिर जो है रजिस्ट्रेशन को लेके जो है अपडेट होगा, हम आपको वीडियो के माध्यम से भी जो है जरूर सूचित करते रहेंगे। तो इसलिए जो है आप हमारे चैनल को भी जो है जरूर SUBSCRIBE कर ले, ताकि जब भी कोई अपडेट होगा एसओएल एडमिशन से रिलेटेड, अंडर ग्रेजुएट एडमिशन से रिलेटेड, तो आपको जो है इस पर जो है सारी जानकारी जो है इस चैनल पे मिलती रहेगी। क्योंकि हम जो है एसओएल से रिलेटेड ही ज़्यादातर वीडियो जो है बनाते रहते हैं और खासकर डीयू से, तो उस पर जो है आपको सारी जानकारी मिलेगी। तो जरूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा, चैनल पे भी जो है बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि सारी जो है अपडेट आपको मिलता रहे। बाकी शुक्रिया, धन्यवाद।